ओम नमो भगवते श्री कृष्ण चैतन्य चंद्राय। ओम नमो भगवते श्री कृष्ण चैतन्य चंद्राय। ओम नमो भगवते श्री कृष्ण चैतन्य चंद्राय। हरे कृष्णा। परम करुणावतार पतित पावन भगवान श्री chaitanya mahaprabhu की असीम कृपा से भगवान chaitanya mahaprabhu के विषय में कुछ कहने और सुनने का अवसर प्राप्त हुआ है और श्री Gaur Purnima के पूर्व संध्या के अवसर पर मुझे भगवान श्री chaitanya mahaprabhu के jagannath Puri में हुई लीलाओं का वर्णन करने का आदेश प्राप्त हुआ है। तो इस क्रम में हम देखेंगे कि किस तरह से भगवान chaitanya mahaprabhu संन्यास ग्रहण करने के बाद नवद्वीप से jagannath Puri के लिए पदार्पण किए और उसके बाद chaitanya charitamrita के मध्य लीला के छठवें अध्याय में chaitanya mahaprabhu के सार्वभौम भट्टाचार्य से जो उनका मिलन है, नित्य परिकरों के साथ उनका जो व्यवहार है और भक्तों के साथ जो वार्तालाप हुए हैं और उनमें से जो शिक्षाएं प्रकट हुई हैं उन पर चर्चा की जाएगी। वैसे तो chaitanya mahaprabhu अपने नित्य परिकरों के साथ जो लीला विलास किए हैं उसमें बहुत गहराई तक और उनके रहस्यों को न तो समझने का साहस है और न समय ही है, परंतु भक्तों के साथ प्रभु का मिलन और उनका व्यवहार, इस पर चर्चा की जाएगी। तो प्रथम बार संन्यास लेने के बाद chaitanya mahaprabhu जब जगन्नाथ मंदिर में प्रवेश करते हैं तो उनके साथ-साथ उनके नित्य परिकर नित्यानंद प्रभु और मुकुंद दत्त इत्यादि हैं। लेकिन मंदिर में प्रवेश करने से पहले कृष्णदास कविराज गोस्वामी इस कथा को chaitanya mahaprabhu के चरणों में नमस्कार करते हुए आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए सबसे पहले कृष्णदास कविराज गोस्वामी के साथ उन श्लोकों के माध्यम से chaitanya mahaprabhu के चरणों में प्रणाम करते हुए और जगन्नाथ मंदिर में प्रवेश करेंगे और साथ ही साथ जो वार्तालाप हुई है chaitanya mahaprabhu, सार्वभौम भट्टाचार्य, गोपीनाथ आचार्य और उनके नित्य परिकरों के बीच बीच में, तो सरल बांग्ला भाषा में दिया गया है chaitanya charitamrita में, और हम प्रयास करेंगे कि इसको हिंदी भाषा में और आपको सरल शब्दों में इसका आस्वादन कराया जाए। तो प्रारंभ करते हैं। कृष्णदास कविराज गोस्वामी कह रहे हैं कि नौमितम गौरचंद्र यह कुतर्कः कर्कशाशयं सार्वभौमं सर्वभूमा भक्ति भूमानमाचरत। कह रहे हैं कि मैं पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान गौरचंद्र को नमस्कार करता हूँ, जिन्होंने सारे कुतर्कों के आगार कठोर हृदय वाले सार्वभौम भट्टाचार्य को महान भक्त में बदल दिया।
जय जय गौरचंद्र जय नित्यानंद, जय अद्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद। इसके साथ ही कृष्णदास कविराज गोस्वामी नित्यानंद प्रभु, अद्वैत आचार्य और chaitanya mahaprabhu के भक्तों की जय हो जय हो करके प्रणाम करते हैं। घटना इस प्रकार से है कि chaitanya mahaprabhu संन्यास ग्रहण करने के बाद अपने भक्तों के साथ Jagannath Puri की ओर प्रस्थान कर रहे हैं। बीच में चंद्रभागा नदी के तट पर chaitanya mahaprabhu के दंड भंग की लीला हुई, जिसमें chaitanya mahaprabhu ने अपने साथियों से एक समझौता किया, भक्तों से एक समझौता किया कि अब आप लोग हमारे साथ नहीं चल सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो हमारा संन्यास का दंड था, संन्यास दंड जो एकमात्र हमारी संपत्ति थी, आप लोग उसकी रक्षा नहीं कर पाए, इसलिए आप लोग हमारे साथ अब चलने के अधिकारी नहीं हैं। या तो आप लोग मेरे से आगे चलिए या तो मेरे से पीछे चलिए। तो भक्तों ने कहा ठीक है प्रभु, आप आगे आगे चलिए और हम पीछे पीछे चलते हैं। तो महाप्रभु पूरे आवेश में हैं और जगन्नाथ मंदिर की ओर बढ़ रहे हैं और उनके मन में महाप्रभु का दर्शन करने की बड़ी उत्कट इच्छा है, बड़ी तीव्र अभिलाषा है कि महाप्रभु का दर्शन कब होगा। तो इस तरह से महाप्रभु आवेश में चल रहे हैं और भक्तगण उनके पीछे हैं। आवेशे चलीला प्रभु जगन्नाथ मंदिरे, जगन्नाथ देखी प्रेमे हैला स्थिरे। जैसे ही जगन्नाथ प्रभु जगन्नाथ मंदिर में महाप्रभु प्रवेश करते हैं और जगन्नाथ जी को देखकर ही भगवत प्रेम के आवेश में महाप्रभु मूर्छित होकर के गिर पड़ते हैं या व्याकुल हो जाते हैं। जगन्नाथ आलिंगिते चलिल धाइया, मंदिरे पड़िला प्रेमे आविष्ट हैया। जगन्नाथ भगवान का आलिंगन करने के लिए जैसे ही महाप्रभु तेजी से आगे बढ़े और भगवत प्रेम में इतने विभोर हो गए कि वो भूमि पर मूर्छित होकर गिर पड़े। और उसी समय दैववश संयोगवश वहाँ पर दैवे सार्वभौम ताहा के करे दर्शन, परीक्षा मारिते ते हो कैल निवारण। श्री chaitanya mahaprabhu भूमि पर गिरे हैं और संयोग बस दैववश वहाँ पर सार्वभौम भट्टाचार्य ने उन्हें देख लिया। तो मंदिर के पंडे और पुजारियों ने महाप्रभु को के बेहोश होने की सूचना सार्वभौम भट्टाचार्य को बताया और सार्वभौम भट्टाचार्य ने सेवकों को आदेश दिया कि प्रभु के सौंदर्य और प्रेम के विकार को हर देख करके सार्वभौम भट्टाचार्य स्वयं विस्मित थे। प्रभुर सौंदर्य आर प्रेमेर विकार, देखी सार्वभौम हैला विस्मित अपार। श्री chaitanya mahaprabhu की सुंदरता तथा भगवत प्रेम के कारण उनके शरीर में उत्पन्न दिव्य विकारों को देखकर सार्वभौम भट्टाचार्य को अत्यधिक आश्चर्य हुआ।
क्यों? क्योंकि महाप्रभु के शरीर में जो अप्राकृत लक्षण थे, जो अप्राकृत विकार थे, वे कोई साधारण मनुष्य के शरीर में नहीं हो सकते थे। तो इस पूरे प्रसंग में हम आगे चलकर देखेंगे कि महाप्रभु के शरीर में जो विकार हैं, जो अप्राकृतिक लक्षण हैं, उससे भगवान की भगवत्ता स्थापित होगी। chaitanya mahaprabhu स्वयं कोई साधारण मनुष्य नहीं है, बल्कि साक्षात कृष्ण हैं। और भगवान जगन्नाथ के प्रेम में आविष्ट होने के कारण, भावावेश में होने के कारण यह लक्षण उनके शरीर में दिखाई पड़ रहे हैं। और सार्वभौम भट्टाचार्य जब chaitanya mahaprabhu को अचेतन अवस्था में देखे, तब उन्हें अपने स्थान पर लेकर आए, अपने घर पर लेके आए। और chaitanya mahaprabhu के शरीर में जो आवेश हो रहा है वह कोई साधारण आवेश तो है नहीं। ऐसा लिखा गया है कि जब chaitanya mahaprabhu के हाथों की या शरीर के अंगों की संधियाँ खुलती थी तो बहुत बड़ी बड़ी हो जाती थी। मनुष्य के शरीर में थोड़ा सा, साधारण मनुष्य के शरीर में थोड़ा सा चोट लग जाए तो तुरंत प्लास्टर बांधना पड़ता है, लेकिन महाप्रभु के शरीर में आवेश बिल्कुल अप्राकृतिक थे और बिल्कुल दैवी लक्षणों से युक्त थे वो। और ऐसा भी लिखा गया, वर्णन मिलता है कि महाप्रभु के आँखों से जब अश्रुधारा निकलती थी तो वो दस बारह फीट तक लोगों को भिगो देती थी। तो कोई साधारण मनुष्य तो ऐसा कर नहीं सकता है। उसी प्रकार से महाप्रभु कई बार अपने शरीर के अंगों को कछुए की तरह सिकोड़ लेते थे, बिल्कुल केवल मुंह दिखता था बस। तो इस तरह से अद्भुत लक्षण महाप्रभु के शरीर में दिख रहे हैं। तो कृष्णदास कविराज गोस्वामी chaitanya mahaprabhu के इन लक्षणों का बड़ा सुंदर वर्णन करते हुए आगे कह रहे हैं कि बहु क्षणे चैतन्य नहे भोगेर हाल कैल, सार्वभौम मने तबे उपाय चिंतन। तो chaitanya mahaprabhu बहुत समय तक ऐसे अचेतन अवस्था में पड़े रहे और तभी भगवान जगन्नाथ को कई बार भोग लगता है। तो भोग लगाने का समय हो गया तो भट्टाचार्य ने सोचा कि अपने शिष्यों का आदेश दिया कि इन्हें किसी पवित्र स्थान पर ले चलो। शिष्य परीक्षा द्वारा प्रभु नील भैया, घरे आने पवित्र स्थाने राखिल सोयाइया। तो महाप्रभु के आदेश से उनके शिष्यों ने chaitanya mahaprabhu को अचेत अवस्था में ही उनके घर ले आए और उन्हें एक अत्यंत पवित्र स्थान पर लिटा दिया। उसके बाद महाप्रभु देख रहे हैं कि इस सन्यासी वेश में जो नवयुवक की तरह दिख रहे हैं chaitanya mahaprabhu, बिल्कुल नवयुवक थे ही वो, और उनका श्वास प्रश्वास को चल नहीं रहा है और उदर में कोई गति नहीं है, कोई मोमेंट नहीं है। श्वास प्रश्वास नहीं उदर स्पंदन, देखिया चिंतिल हैल भट्टाचार्य मन। श्री chaitanya mahaprabhu ने सार के शरीर की परीक्षा करने के लिए सार्वभौम ने देखा कि उनका उदर न तो गति कर रहा है और न ही श्वास ले रहे हैं। तो उनकी यह दशा देखकर सार्वभौम भट्टाचार्य अत्यंत चिंतित हो उठे। उसके बाद उन्होंने एक उपाय सोचा कि यह सन्यासी मृत है या इसी के अंदर थोड़ा प्राण बचे हैं। एक परीक्षा लिया उन्होंने। सूक्ष्म तुला आनी नासा अग्रे ते धरिल, ईसत चले तुला देखी धैर्य हैल। बहुत बारीक रुई का फोहा उनके नाक नासिका के अग्रभाग पर लगाया और देखा कि रुई जो है कुछ कुछ हिल रही है। तब जाकर सार्वभौम भट्टाचार्य को कुछ आशा हुई कि अभी भी प्राण है और यह जीवित है सन्यासी। इसके बाद वसी भट्टाचार्य मने करेन विचार, एई कृष्ण महाप्रेमेर सात्विक विकार। तो chaitanya mahaprabhu के पास बैठकर उन्होंने सोचा कि यह जो दिव्य परिवर्तन है, जो सात्विक विकार है, वास्तव में कृष्ण प्रेम के कारण हुआ है और यह किसी साधारण मनुष्य में ऐसा विकार देखने को नहीं मिलता है या असंभव जैसी बात है। फिर कह रहे हैं सार्वभौम भट्टाचार्य की सुदीप्त सात्विक नाम जे प्रलय नित्य सिद्ध भक्त से सुदीप्त भाव है। यह जो सुदीप्त भाव है, सुदीप्त सात्विक लक्षण है, इसे प्रलय कहा जाता है। सुदीप्त सात्विक लक्षण देखकर सार्वभौम भट्टाचार्य को समझने में देर नहीं लगी कि chaitanya mahaprabhu के शरीर में दिव्य भावावेश सुदीप्त भाव हुआ है और ऐसा लक्षण केवल नित्य सिद्ध भक्तों के शरीरों में ही दिखा करता है। अविरूढ़ भावजार तार ये विकार, मनुष्य देखे देही बड़ चमत्कार। सार्वभौम भट्टाचार्य ने विचार किया कि श्री chaitanya mahaprabhu के शरीर में अभी अधिरूढ़ भाव के असाधारण दिव्य लक्षण प्रकट हो रहे हैं। यह बड़ा आश्चर्यजनक है, भला मनुष्य के शरीर में किस तरह यह संभव है। तो सार्वभौम भट्टाचार्य उस समय शास्त्रों के ज्ञाता थे, उन्हें विकारों के और भावों का अच्छी तरह से ज्ञान था। कोई भी ऐसा ग्रंथ नहीं था जिसमें निष्णात न हो। महाभारत, रामायण, श्रीमद् भागवतम, भगवद गीता इत्यादि ग्रंथों का उन्होंने बहुत गहराई से अध्ययन भी किया था और उन्हें भावों का विशेष ज्ञान था, ईश्वर के प्रेम भाव का। एत चिंती भट्टाचार्य आछेन बसिया, नित्यानंदादि सिंह द्वारे मिलेल आसिया। तो जब भट्टाचार्य अपने घर में इस तरह विचार कर ही रहे थे, तभी नित्यानंद प्रभु समेत chaitanya mahaprabhu के दूसरे सारे भक्त मंदिर के सिंह द्वार के निकट पहुंच गए और वहां पर पहुंचे जैसे ही तो वे लोग भी मंदिर में प्रवेश करना चाहते थे। तब तक मंदिर के जो पुजारी थे उन्होंने रोक दिया, रुको अभी, अभी तो एक सन्यासी यहाँ पर आया था और ऐसी विपत्ति खड़ी की, ऐसी समस्या खड़ी हो गई है, लगता है तुम लोग भी उसी ग्रुप के हो। तो पंडित पुजारियों ने उन्हें रोक दिया।
और कहा कि अभी एक सन्यासी यहाँ आए थे और मूर्छित होकर के भट्टाचार्य के घर पर है वो। तो ताहा सुने लोके कहे अन्योन्यन बात, एक सन्यासी आसी देखी जगन्नाथ। तो वहाँ पर सब भक्त लोग एक ऐसी आपस में बातें कर रहे थे कि एक सन्यासी के बारे में जो जगन्नाथपुरी आया था और जिन्होंने जगन्नाथ विग्रह के दर्शन किया और तुरंत जो है मूर्छित हो गए। मूर्छित हैल चेतना ना है शरीरे, सार्वभौम लैया गेला अपनार घरे। लोग आपस में इस तरह से कह ही रहे थे कि सन्यासी जो है जगन्नाथ के विग्रह का दर्शन करने पर मूर्छित हो गया, क्योंकि उसको होश नहीं आया, इसलिए सार्वभौम भट्टाचार्य उसे अपने घर ले गए। सुनी सबे जानिला यही महाप्रभुर कार्य, हे न काले आइला तहाँ गोपीनाथ आचार्य। तो इस तरह से आपस में बातें करते हुए सुन करके नित्यानंद प्रभु और अन्य भक्त लोग समझ गए कि यह महाप्रभु का ही कार्य है। और लोग पूछने लगे कि कहाँ गए, कहाँ गए, वो सन्यासी कहाँ है, किधर है, इस तरह से आपस में चर्चा होने लगी। और हेन काले अर्थ है इसी समय, ठीक उसी टाइम पर वहाँ पर गोपीनाथ आचार्य करके आए। और गोपीनाथ आचार्य जो हैं ये सार्वभौम भट्टाचार्य के बहनोई लगते हैं। और गोपीनाथ आचार्य बहुत ही विद्वान थे, भगवत तत्व के ज्ञाता थे और पहले से ही chaitanya mahaprabhu के विषय में पूरी तरह से अवगत थे, जानते थे कि chaitanya mahaprabhu साक्षात भगवान के अवतार हैं, कृष्ण ही हैं साक्षात। तो इस तरह से तो जब गोपीनाथ आचार्य वहाँ पे आए तो भक्तगण समझ गए कि वास्तव में ये जो चर्चा चल रही है यहाँ पे भक्तों के बीच में, यह chaitanya mahaprabhu का ही कार्य है। और गोपीनाथ आचार्य के बारे में आगे लिखते हैं कृष्णदास कविराज गोस्वामी कि नदिया निवासी विसार देर जामाता, महाप्रभुर भक्त ते हो प्रभु तत्व ज्ञाता। गोपीनाथ आचार्य जो वो भी नदिया के ही निवासी थे और विशारद के दामाद तथा chaitanya mahaprabhu के भक्त थे। वे महाप्रभु की वास्तविक पहचान को जानते थे। इसी बीच मुकुंद सहित पूर्वे आछे परिचय, मुकुंद देखिया तार हैला विस्मय। गोपीनाथ आचार्य पहले से मुकुंद दत्त को जानते थे, अतएव जब उन्होंने मुकुंद दत्त को जगन्नाथपुरी में देखा तो उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। तो ये मुकुंद दत्त, गोपीनाथ आचार्य ये सब एक साथ नदिया में ही पढ़ते थे और समवयस्क थे, एक उम्र के थे। तो मुकुंद ताहार देखी कैल नमस्कार, ते हो आलिंगिया पूछे प्रभुर समाचार। जब मुकुंद दत्त गोपीनाथ आचार्य से मिले तो उन्होंने उन्हें नमस्कार किया। उनका आलिंगन करने के बाद गोपीनाथ आचार्य ने श्री chaitanya mahaprabhu के विषय में पूछा। मुकुंद कहे प्रभुर यहाँ हैल आगमने, आमी सब आसियाछि प्रभु महाप्रभुर सुने। मुकुंद ने उत्तर दिया कि महाप्रभु तो पहले यहाँ आ चुके हैं और हम उन्हीं के साथ आए हैं। नित्यानंद गोसाई के आचार्य कैल नमस्कार, सब मेली पूछे प्रभुर वार्ता बार बार। गोपीनाथ आचार्य ने श्री नित्यानंद प्रभु को देखते हुए उन्हें प्रणाम किया, क्योंकि नित्यानंद प्रभु भी सन्यासी के वेश में ही थे। इस तरह सभी भक्तों से मिलकर उन्होंने बारंबार श्री chaitanya mahaprabhu का समाचार पूछा।
मुकुंद कहे महाप्रभु संन्यास करिया, नीलाचले आइला संगे आमा सब लैया। मुकुंद दत्त ने गोपीनाथ आचार्य को बताया कि संन्यास लेने के बाद श्री chaitanya mahaprabhu Jagannath Puri आए हैं और हम सबको अपने साथ लाए हैं। आमा सब छाड़ी आगे गेला दर्शने, आमी सब पाछे आइला तारन वेशने। महाप्रभु हमारा साथ छोड़कर आगे आगे जगन्नाथ का दर्शन करने चले आए। हम सभी उनके साथ आए हैं और अब उन्हीं की खोज खोज में हैं। अन्योन्य लोकेर मुखे जे कथा सुनिल, सार्वभौम गृहे प्रभु अनुमान कैल। तो सब लोगों की बातों से हमने अनुमान लगाया है कि महाप्रभु अब सार्वभौम भट्टाचार्य के घर में हैं। ईश्वर दर्शने प्रभु प्रेमे अचेतन, सार्वभौम लैया गेला आपन भवन। श्री chaitanya mahaprabhu जगन्नाथ का दर्शन करके भाव विभोर हो गए और अचेत हो गए और सार्वभौम भट्टाचार्य उन्हें उसी अवस्था में अपने घर ले गए। तोमार मिलने जबे आमार हैल मन, दैव से छड़े पाइलु तोमार दर्शन। जब मैं आपसे मिलने की सोच रहा था, अकस्मात हमारी भेंट संयोग से हो गई। तो यह बात मुकुंद दत्त और गोपीनाथ आचार्य के बीच हो रही है। सब लोगों ने मिलकर कहा कि चलो भट्टाचार्य के घर पर चलते हैं, वहीं प्रभु का दर्शन होगा। चलो सबे जाई सार्वभौमेर भवन, प्रभु देखी पाछे करीब ईश्वर दर्शन। तो चलिए सबसे पहले भट्टाचार्य के घर चलकर महाप्रभु का दर्शन करते हैं, उसके बाद हम जगन्नाथ का दर्शन करने आएंगे। ये तो सुनी गोपीनाथ सबारे लैया, सार्वभौम घरे गेला हर्षित हैया। यह सुनकर हर्षित मन से गोपीनाथ आचार्य तुरंत सभी भक्तों को साथ लेकर सार्वभौम भट्टाचार्य के घर पहुंच गए। और जैसा कि मैंने बताया कि सार्वभौम भट्टाचार्य और गोपीनाथ का आपस में रिश्ता क्या है। सार्वभौम भट्टाचार्य जो है गोपीनाथ के साले लगते हैं और गोपीनाथ बहनोई हैं। सार्वभौम स्थाने गिया प्रभु के देखिल, प्रभु देखी आचार्य दुख हर्ष हैल। सार्वभौम भट्टाचार्य के घर जाकर सबने देखा कि महाप्रभु अभी भी अचेत अवस्था में हैं, मूर्छित अवस्था में हैं। उन्हें इस अवस्था में देखकर गोपीनाथ आचार्य अत्यंत दुखी हुए, किंतु साथ ही प्रसन्न थे कि उन्हें महाप्रभु का दर्शन मिल रहा है। तो गोपीनाथ आचार्य के दुख का कारण यह नहीं था कि महाप्रभु अचेत अवस्था में थे, बल्कि उनके दुख का कारण यह था कि उनके अंदर एक जिज्ञासा थी कि निमाई जो इतना सुंदर दिखता था अपने युवावस्था में, घने काले लंबे बाल उनके कंधों तक थे, अब वो संन्यास अवस्था में सेविंग हेड में कैसे लगते होंगे। और जैसे उन्होंने देखा कि वही निमाई है जो अपने पूर्व आश्रम में बालों के साथ और इतने गौर वर्ण में कितने सुंदर लगते थे, अब वह मुंडन किए हुए और संन्यास के भेष में इस तरह से फिर भी अद्भुत ही लग रहे थे। लेकिन गोपीनाथ आचार्य के मन के भाव यहाँ पर व्यक्त हो रहे हैं कि उन्हें एक साथ हर्ष भी हुआ और दुख भी हुआ। तो आगे अब लिखते हैं कि सार्वभौम में जानिया सबा नील अभ्यंतरे, नित्यानंद गोसाई ते हो कैल नमस्कारे। सार्वभौम भट्टाचार्य ने सभी भक्तों को अपने घर के अंदर आने दिया और नित्यानंद प्रभु को देखकर भट्टाचार्य ने भी उन्हें प्रणाम किया। सबा सहित जथा योग्य करिल मिलन, प्रभु देखी सबार हैल हर्षित मन। तो सार्वभौम सभी भक्तों से मिले और उनका समुचित स्वागत किया और वे सभी भी श्री chaitanya mahaprabhu को देखकर प्रसन्न थे। सार्वभौम पठाइला सबा दर्शन करिते, चंदनेश्वर निज पुत्र दिल सबार साथे। इसी बीच में सार्वभौम भट्टाचार्य ने कहा कि अभी भी ये सन्यासी अचेत अवस्था में है, तो एक काम कीजिए, आप लोग ज़्यादा भीड़ मत लगाइए और कुछ देर बाद इनको जब होश आएगा तो आप लोग फिर से वापस आइएगा, तब तक आप लोग जा कर के प्रभु का दर्शन करके आइए। तो भगवान जगन्नाथ का दर्शन करने के लिए सार्वभौम भट्टाचार्य ने अपने पुत्र चंदनेश्वर को उनके साथ भेजा, नित्यानंद प्रभु और मुकुंद दत्त इत्यादि लोगों को। जगन्नाथ देखी सबार हैल आनंद, भावे ते आविष्ट हैला प्रभु नित्यानंद। इसके बाद नित्यानंद प्रभु भी उसी भाव में जगन्नाथ के मंदिर में प्रवेश किए, दौड़ते हुए बिल्कुल आ रहे थे और वो जगन्नाथ और बलदेव को, सुभद्रा को देख करके उसी आवेश में आ गए और आलिंगन के लिए दौड़े। जैसे ही पुजारियों ने देखा कि नहीं नहीं उन, रोको इनको, तो उनको वहीं रोक दिया, क्योंकि वो जानते थे कि उसी ग्रुप का व्यक्ति है, अभी एक समस्या हुई थी, फिर से समस्या हो सकती है। तो नित्यानंद प्रभु को उन्होंने दरवाजे पर ही रोक दिया और पुजारियों ने भगवान का प्रसादी माला ला करके नित्यानंद प्रभु को अर्पित किया। तब मेली धरी तारे सुस्थिर करिल, ईश्वर सेवक माला प्रसाद आने दिल। जब नित्यानंद प्रभु लगभग अचेत हो गए तो सारे भक्तों ने उन्हें पकड़कर सुस्थिर किया, क्योंकि नित्यानंद प्रभु का ही दूसरा स्वरूप सामने खड़ा था, तो इस तरह से भावावेश हुआ है। और इस तरह से कथा आती है श्रीमद् भागवतम में कि द्वारका में नारद जी ने भगवान के इसी अविरूढ़ भाव का दर्शन किया था और नारद जी ने भगवान श्री कृष्ण से यह प्रार्थना किया था कि प्रभु आपका एक अस्थायी रूप इस पृथ्वी पर हो भक्तों के दर्शन करने के लिए। हालांकि वह कथा लंबी है, तो नारद जी के ही निवेदन पर जगन्नाथ का वह स्वरूप द्वार Jagannath Puri में विराजमान है, जिसको कि अभिरूढ़ भाव में भगवान का ही दूसरा रूप है।
उस समय जगन्नाथ जी का पुजारी विग्रह पर अर्पित एक माला ले आया और नित्यानंद प्रभु को समर्पित किया। प्रसाद पाइया सबे हैला आनंदित मने, पुनरपि आइला सबे महाप्रभु रस्थाने। तो भगवान जगन्नाथ की माला पाकर सब लोग बहुत खुश हुए, बड़े प्रसन्न हुए और उसके बाद फिर वह जहाँ महाप्रभु थे वहाँ पर लौट आए। जब आए तो फिर क्या किए, उच्च करी करे सब नाम संकीर्तन, तृतीय प्रहरे हैल प्रभुर चेतन। लोग जोर जोर से आकर के वहाँ पर नाम संकीर्तन किए और भगवान का कीर्तन करने लगे। इसके बाद तब तक समय जो था वो तृतीय प्रहर हो गया। तृतीय प्रहर का मतलब दोपहर के बाद करीब तीन या चार बजे का समय हो गया था। तो जैसे ही भगवान chaitanya mahaprabhu ने संकीर्तन सुना, होंकार करिया उठे हरि हरि बलि, आनंदे सार्वभौम तार लैल पद धूलि। श्री chaitanya mahaprabhu उठकर बैठ गए और हुंकार भरते हुए हरि हरि का उच्चारण करने लगे। तो जब सार्वभौम भट्टाचार्य महाप्रभु को सचेत देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए और उन्होंने महाप्रभु के चरण धूलि ग्रहण की। तो महाप्रभु अभी तक chaitanya mahaprabhu की सेवा में ही लगे थे, लेकिन प्रणाम नहीं किए थे। जब देखा कि महाप्रभु को जब होश आ गया है, बिल्कुल चेतन अवस्था आ गई है, तब उन्होंने प्रणाम किया और आशीर्वाद लिया। लेकिन प्रणाम करने के भी एक नियम होता है कि जब सामने वाला व्यक्ति देखे तभी प्रणाम करना चाहिए। कई बार लोग पट बंद होने के बाद भी प्रणाम करते हैं, कोई आगे से प्रणाम करता है, कोई पीछे से प्रणाम करता है। ऐसा नहीं करना चाहिए। जब तक वह व्यक्ति आपको देख ना रहा हो, क्योंकि देखेगा तभी तो आशीर्वाद देगा। प्रणाम करने का पीछे मंतव्य क्या है कि आशीर्वाद लेना है। तो सार्वभौम भट्टाचार्य ने तब तक प्रणाम नहीं किया जब तक उनको होश नहीं आया था। तो उसके बाद सार्वभौम कहे शीघ्र करह मध्यान्ह, मोई भिक्षा दिमु आजी महाप्रसादन। तो महाप्रभु भट्टाचार्य ने कहा कि बहुत देर हो गई है और आप, आप तुरंत समुद्र स्नान करके आ जाइए। लेकिन उन्होंने समुद्र स्नान करने के लिए भी महाप्रभु को अकेले नहीं भेजा, किसी को साथ में भेजा कि लेकर जाइए और तुरंत जो है आज जगन्नाथ महाप्रसाद आपको हम अपने हाथों से ही अर्पित करेंगे। आप लोगों को महाप्रसाद अर्थात भगवान जगन्नाथ को अर्पित भोग का उच्छिष्ट दूंगा। समुद्र स्नान करी महाप्रभु शीघ्र आइला, चरण पाखली प्रभु आसने वसिला। ऐसा लग रहा है कि महाप्रभु भी जगन्नाथ जी के प्रसाद के लिए उतने ही लालायित थे या उतने ही व्याकुल थे। और तुरंत समुद्र स्नान करने के बाद chaitanya mahaprabhu आ गए। महाप्रभु ने अपने पांव धोए और भोजन करने के लिए एक आसन पर बैठ गए। बहुत प्रसाद सार्वभौम आनाइल, तबे महाप्रभु सुखे भोजन करिल। तो बहुत विभिन्न प्रकार के व्यंजन भगवान जगन्नाथ को भोग लगते हैं और भट्टाचार्य ने जगन्नाथ मंदिर से अनेकों प्रकार के स्वादिष्ट महाप्रसाद लाए जाने की व्यवस्था किया और महाप्रभु ने परम सुखपूर्वक, तब महाप्रभु सुखे भोजन करिला, सुखपूर्वक दोपहर का भोजन ग्रहण किया। सुवर्ण थालीर अन्न उत्तम व्यंजन, भक्तगण संगे प्रभु करे न भोजन। chaitanya mahaprabhu को सोने की थाली में विशेष चावल तथा सर्वोत्तम सब्जियां, तरकारियां परोसी गई। इस तरह महाप्रभु ने अपने भक्तों के साथ भोजन किया। तो सार्वभौम कह रहे हैं कि खुद अपने हाथ से परिवेशन कर रहे हैं, खुद अपने हाथ से बांट रहे थे। सार्वभौम परिवेशन करे न आपने, प्रभु कहे मोरे देह लाफरा व्यंजने। तो सार्वभौम भट्टाचार्य स्वयं अपने हाथों से प्रसाद को बांट रहे थे भक्तों में और महाप्रभु के साथ ही। तो महाप्रभु ने उनसे रिक्वेस्ट किया, अनुरोध किया कि आप मुझे उबली हुई तरकारियां दीजिए, बॉयल्ड जो विभिन्न प्रकार की सब्जियां एक साथ बॉयल की जाती हैं उनको दीजिए। लाफरा व्यंजन, प्रभु कहे मोरे देह लाफरा व्यंजन। और ये जो मिठाई है, विभिन्न प्रकार के मिष्ठान है, मीठा पीठा पाना देह तुम्हें यहाँ सभाकारे, तबे भट्टाचार्य कहे जुड़ी दुई करे। और आपने जो विभिन्न प्रकार के मिठाइयों का व्यंजन बनाया है इसे भक्तों में बांट दीजिए और मुझे वो विभिन्न प्रकार की उबली हुई तरकारियाँ दीजिए। तब महाप्रभु कह रहे हैं कि नहीं नहीं, आप तो पहली बार Jagannath Puri आए हैं और आप भगवान का प्रसाद खाकर तो देखिए किस तरह से जगन्नाथ भगवान को विविध प्रकार के सब्जियों का व्यंजन और विविध प्रकार की मिठाइयाँ कैसे जगन्नाथ भगवान उसका आस्वादन करते हैं। आप थोड़ा लेकर के देखिए, थोड़ा थोड़ा लीजिए पर थोड़ा थोड़ा सब सब लीजिए। इस तरह से भट्टाचार्य ने दोनों हाथ जोड़ करके महाप्रभु से निवेदन किया। यह सुनकर भट्टाचार्य दोनों हाथ जोड़कर इस प्रकार बोले, जगन्नाथ कैछे करिया छे न भोजन, आज सब महाप्रसाद कर आस्वादन। तो कह रहे हैं कि महाप्रभु आप आस्वादन करके तो देखिए कि किस प्रकार जगन्नाथ भगवान इसे स्वीकार किया है। ए तो बलि पीठा खाना सब खावाइला, भिक्षा कराया आचमन कराइला। यह कहकर उन्होंने सबको विविध प्रकार का पीठा तथा दूध से निर्मित व्यंजन खिलाया। बाद में उन्हें हाथ मुंह तथा पांव धोने के लिए जल दिया। आज्ञा मागी गेला गोपीनाथ आचार्य के लैया, प्रभुर निकट आइला भोजन करिया। तब श्री chaitanya mahaprabhu तथा उनके भक्तों से आज्ञा लेकर सार्वभौम भट्टाचार्य गोपीनाथ आचार्य सहित भोजन करने लगे। भोजन करने के बाद वे महाप्रभु के पास लौट आए। जब महाप्रभु के पास लौट आए तब सार्वभौम भट्टाचार्य ने chaitanya mahaprabhu को नमस्कार किया और नमो नारायणाय कहकर नमस्कार किया। लेकिन मायावादी या अद्वैतवादी सन्यासियों के बीच यह एक प्रथा होती है कि वे एक दूसरे को नमो नारायणाय कह करके प्रणाम करते हैं या नमस्कार करते हैं, लेकिन वैष्णव सन्यासी ऐसा नहीं करते। तो chaitanya mahaprabhu चूंकि वैष्णव सन्यासी हैं तो उन्होंने उस नमो नारायणाय का जो उत्तर था कृष्ण मतिरस्तु कह करके दिया। नमो नारायणाय बलि नमस्कार कैल, कृष्णे मतिरस्तु बलि गोसाई कहिल। सार्वभौम भट्टाचार्य ने नमो नारायणाय अर्थात नारायण के लिए नमस्कार है। वे जीव में हर जीव में नारायण को ही देखते हैं, उनका ऐसा भाव होता है। वे लोग ऐसा कह करके नमो नारायणाय कह करके एक दूसरे को प्रणाम करते हैं। लेकिन chaitanya mahaprabhu ने उत्तर में कृष्ण मतिरस्तु, अर्थात आपका ध्यान कृष्ण में हो, तो chaitanya mahaprabhu स्वयं साक्षात कृष्ण हैं और कृष्ण की शिक्षा देने के लिए ही उनका अवतार हुआ है, गौरांग अवतार। तो chaitanya mahaprabhu अपने व्यवहार से ही कृष्ण भक्ति के तत्व को स्थापित कर रहे हैं। यह chaitanya mahaprabhu का और उनके भक्तों के साथ जो आपस में व्यवहार है, मिलन है और जो बातचीत है, उसके द्वारा ये सब सिद्धांत स्थापित होते हैं। वैसे आगे चल कर के इस अध्याय में सारे सैद्धांतिक रहस्य भरे पड़े हैं, लेकिन मेरा प्रयास है कि कम समय में ही इन सैद्धांतिक रहस्यों के प्रति हमारी लालसा और बढ़े और जानने की उत्कंठा ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े। इस तरह से हम सिर्फ उनका ऊपर ऊपर से दिग्दर्शन करते हुए चल रहे हैं। बहुत गहराई में जाने का न तो साहस है और न तो समय है। तो सार्वभौम को प्रणाम करके chaitanya mahaprabhu कह रहे हैं कि कृष्ण में आपकी मति हो, कृष्ण मतिरस्तु। तो जब chaitanya mahaprabhu ने कृष्ण मतिरस्तु कहा, तब सार्वभौम को पता चला कि ये तो वैष्णव सन्यासी है, अभी तक बिना परिचय के ही इतनी सेवा कर रहे थे। यह भी एक महान पुरुष का लक्षण है कि सार्वभौम भट्टाचार्य ने न तो नाम पूछा, न तो और कुछ परिचय पूछा, सिर्फ सन्यासी समझ करके उन्होंने इतनी सारे सेवा और टहल किया महाप्रभु की। सुनी सार्वभौम मने विचार करिल, वैष्णव सन्यासी हो बचने जानिल। ये वचन सुनकर सार्वभौम समझ गए कि श्री chaitanya mahaprabhu एक वैष्णव सन्यासी हैं। अब इसके आगे सार्वभौम भट्टाचार्य और गोपीनाथ आचार्य के बीच थोड़ी नोकझोंक होगी, थोड़ा बातचीत थोड़ी सी गर्म होगी और थोड़ा सा कुछ सैद्धांतिक मुद्दों पर थोड़ी बहस जैसी होगी। तो गोपीनाथ आचार्य कहे सार्वभौम, गोसाईर जानिते चाही कहाँ पूर्वाश्रम। तब सार्वभौम ने गोपीनाथ आचार्य से पूछा, कहा कि मैं श्री chaitanya mahaprabhu के पूर्व आश्रम स्थिति को जानना चाहता हूँ। गोपीनाथ आचार्य कहे नवद्वीप घर, जगन्नाथ नाम पदवी मिश्र पुरंदर, विश्वंभर नाम इहार तार इहो पुत्र, नीलांबर चक्रवर्ती हैन दौहित्र। तो गोपीनाथ आचार्य महाप्रभु का इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं, सार्वभौम भट्टाचार्य से पूर्व आश्रम का परिचय दे रहे हैं। कह रहे हैं कि गोपीनाथ नवद्वीप में जगन्नाथ नामक एक निवासी थे जिनका उपनाम मिश्र पुरंदर था। श्री chaitanya mahaprabhu उन्हीं जगन्नाथ मिश्र के पुत्र हैं और इनका पहले का नाम विश्वंभर मिश्र था और ये नीलांबर चक्रवर्ती के नाती भी लगते हैं, अर्थात ग्रैंडसन है। नीलांबर चक्रवर्ती दौहित्र, दौहित्र मतलब बेटी का बेटा। तो इस तरह से जब गोपीनाथ आचार्य ने महाप्रभु के पूर्व आश्रम का संक्षिप्त वर्णन दिया तो भट्टाचार्य कहे सार्वभौम कहे नीलांबर चक्रवर्ती, विशारदेर समाध्यायी ए तार ख्याति। तो भट्टाचार्य ने कहा अच्छा नीलांबर चक्रवर्ती तो मेरे पिता महेश्वर विशारद के सहपाठी थे, उनके साथ पढ़ते थे, मैं उन्हें इसी रूप में जानता था। मिश्र पुरंदर तार मान्य हेन जानी, पितार संबंध दोहा के पूज्य करी मानी। सार्वभौम भट्टाचार्य कह रहे हैं कि मेरे पिता जगन्नाथ मिश्र पुरंदर का बहुत सम्मान करते थे और इस तरह मेरे पिता के संबंध होने के कारण मैं जगन्नाथ मिश्र तथा नीलांबर चक्रवर्ती दोनों का आदर करता हूँ। इस तरह से सार्वभौम भट्टाचार्य को महाप्रभु के फैमिली बैकग्राउंड का और फैमिली रिलेशन का अनुभव हो रहा है और कह रहे हैं कि नदिया संबंध है सार्वभौम हृष्ट हैला, प्रीत हैया गोसाईर कहते लागिला। वास्तव में सार्वभौम भट्टाचार्य भी नदिया क्षेत्र के ही रहने वाले थे और यह सुनकर कि श्री chaitanya mahaprabhu नदिया जिले के हैं तो सार्वभौम भट्टाचार्य अत्यंत प्रसन्न हुए और महाप्रभु से इस प्रकार बोले कि सहजई पूज्य तुमी आरे ते संन्यास, अतएव हई तुम्हार आमी निज दास। कह रहे हैं कि हे महाशय, आप स्वाभाविक रूप से मेरे पूज्य हैं, इसके अतिरिक्त आप सन्यासी हैं, अतएव मैं आपका निजी दास बनना चाहता हूँ। चैतन्य सार्वभौम भट्टाचार्य अपनी विनम्रता को यहाँ प्रकट कर रहे हैं और एक गृहस्थ का कर्तव्य भी बता रहे हैं कि उन्हें सन्यासी का सम्मान या सन्यासी का आदर भाव किस तरीके से करना चाहिए, यह सार्वभौम भट्टाचार्य के व्यवहार से बिल्कुल प्रकट हो रहा है। सुनी महाप्रभु कैल श्री विष्णु स्मरण, भट्टाचार्य कहे किछु विनय वचन। तो भट्टाचार्य के मुंह से यह बातें सुन करके chaitanya mahaprabhu को तुरंत भगवान विष्णु का स्मरण हुआ और उन्होंने अत्यंत विनीत भाव से उनसे इस प्रकार बोले, भट्टाचार्य कहे किछु विनय वचन। अब देखिए यहाँ से महाप्रभु chaitanya mahaprabhu कितने विनम्रतापूर्वक, कितने विनीत भाव में एक गृहस्थ से या एक अपने से सीनियर, उम्र में सीनियर, उनसे किस तरह से भगवान व्यवहार कर रहे हैं, इसकी शिक्षा हमें यहाँ मिलती है। तुम्ही जगत गुरु सर्वलोक हित करता, वेदांत पढ़ाओ सन्यासी रूप करता। महाप्रभु कह रहे हैं कि मैंने सुना है कि आप समस्त लोक के हित करने वाले हैं और लोगों को वेद पढ़ाते हैं, और मैंने यह भी सुना है कि आप सन्यासियों को ट्रेनिंग भी देते हैं। मैंने तो इसी भाव को लेकर के आपका, आप, आपका मेरा मिलन हुआ है और आप जो है वेदांत दर्शन के उद्भट आचार्य हैं, भट्टाचार्य हैं, आप विश्व के समस्त लोगों के गुरु हैं तथा उनके शुभचिंतक हैं, आप सभी सन्यासियों का हित भी करने वाले हैं। देखिए भगवान के बोलने का बड़ा अद्भुत शैली है, किस तरह से सन्यासी के रूप में, एक प्रचारक के रूप में, यद्यपि स्वयं भगवान है लेकिन समाज के साथ एक किस तरह से मर्यादित बात भगवान कर रहे हैं। कह रहे हैं कि आमी बालक सन्यासी भाल मंद नाही जानी, तुम्हारा आश्रय नीलू कर गुरु करी मानी। भगवान कह रहे हैं कि मैं तो बहुत छोटा सन्यासी हूँ, बालक सन्यासी हूँ, मुझे अच्छे बुरे का ज्ञान नहीं है और यही सोचकर मैं आपका आश्रय लेता हूँ और आपको मैं अपना गुरु भी मानता हूँ।
आपको अपना गुरु मानता हूँ। तुम्हार संग लागी मोर यहाँ आगमन, सर्व प्रकारे करिबे आमाय पालन। मैं यहाँ आपका संग करने आया हूँ। देखिए महाप्रभु की विनम्रता की पराकाष्ठा। भगवान कह रहे हैं कि मैं संग करने आया हूँ, जबकि सत्यता है कि भगवान संग देने गए हैं और अब मैं आपकी शरण ग्रहण कर रहा हूँ। भगवान भक्त के रूप में कह रहे हैं मैं आपकी शरण ग्रहण करने आया हूँ, जबकि सत्य है कि सारे जीवों को भगवान की शरण ग्रहण करनी चाहिए, chaitanya mahaprabhu के चरणों का आश्रय लेना चाहिए। अब महाप्रभु सन्यासी के वेश में होने के कारण कह रहे हैं कि क्या आप कृपया सभी प्रकार से मेरा पालन करेंगे, सर्व प्रकार करीबे अमाय पालन। अब इस तरह से विनीत भाव कह करके महाप्रभु सार्वभौम भट्टाचार्य के हृदय में एक गार्जियनशिप का भाव पैदा कर रहे हैं कि ताकि ये अपने आप को मुझे अपना गार्जियन समझे, मेरा गार्जियन समझे स्वयं को। आज जे हैल आमार बड़ ई विपत्ति, ताहा हैते कैले तुमी आमार अव्याहिति। महाप्रभु कह रहे हैं कि आज मेरे ऊपर जो विपत्ति आई, जो समस्या आई है, अगर आ, वह मेरे लिए महान विपत्ति थी, किंतु आपने मुझसे उसे उबार लिया है। तो जैसा कि महाप्रभु चाहते थे, चूंकि स्वयं भगवान है, वो चाहे तो जिस तरीके से जिस भी जीव के हृदय में जो भी भाव पैदा करना चाहे वो महाप्रभु कर सकते हैं, और ऐसा ही भट्टाचार्य के साथ भी हो रहा है। तो भट्टाचार्य के मन में भी अब थोड़ा गार्जियनशिप का भाव आ गया। बोले हाँ हाँ ठीक है, हम आपका पूरा ध्यान रखेंगे और आप मैं जैसा कहूँगा वैसा ही करिएगा। तो भट्टाचार्य कहे एकले तुम्ही ना जाइह दर्शने। भट्टाचार्य कह रहे हैं कि अब आप अकेले कभी दर्शन करने मत जाना जगन्नाथ भगवान के। आमार संगे जाब किंबा आमार लोके जने, या तो मेरे साथ चलना दर्शन करने के लिए, या तो जिसको मैं भेजूंगा उसके साथ दर्शन करने जाना। महाप्रभु का हाँ हाँ बिल्कुल, आप जैसा कहेंगे हम वैसा ही करेंगे। प्रभु कहे मंदिर भीतरे ना जाइब। chaitanya mahaprabhu कहें कि अब मैं मंदिर के भीतर दर्शन करने नहीं जाऊंगा, फिर क्या करूंगा? गरुड़ेर पासे रही दर्शन करीब, गरुड़ स्तंभ के पास रहकर भगवान दर्शन करूंगा, क्योंकि अंदर खतरा है। chaitanya mahaprabhu इस तरह से व्यक्त कर रहे हैं। गोपीनाथ आचार्य के कहे सार्वभौम, तुमी गोसाई रे लैया कराई है दर्शन। तब सार्वभौम भट्टाचार्य ने गोपीनाथ आचार्य से कहा कि अब आप गोस्वामी जी को ले जाओ और उन्हें जगन्नाथ जी का दर्शन कराओ। अब ये तो दर्शन की बात हो गई। उसके बाद भगवान chaitanya mahaprabhu चूंकि संन्यास लेकर के पहली बार प्रथम समय में jagannath puri गए थे और उनके रहने का है तो सन्यासी, लेकिन रहने का स्थान तो चाहिए, कहाँ रहेंगे? तो इस पर सार्वभौम भट्टाचार्य कहते हैं कि मेरी मौसी का घर जो है खाली है, वह chaitanya mahaprabhu के रहने के लिए वहाँ व्यवस्था हो जाएगी। आमार मातृ स्वसा गृह निर्जन स्थान, ताहावास देह कर्व सर्व समाधान। मेरी मौसी का घर अत्यंत निर्जन स्थान में है, वहीं इनके रहने की सारी व्यवस्था कर देना चाहिए। गोपीनाथ प्रभु लैया ताहा वासा दिल, जल जला पात्रादि सर्व समाधान कैले। एक सन्यासी को सन्यास धर्म का पालन करने के लिए जिन जिन वस्तुओं की आवश्यकता है उन्हें उपलब्ध कराया गया। गोपीनाथ आचार्य श्री chaitanya mahaprabhu को उस घर तक ले गए और उन्हें पानी, पानी के पात्र ये सब दिया। इस प्रकार उन्होंने सब प्रकार की व्यवस्था कर दिया। इसके बाद एक दिन की बात है, chaitanya mahaprabhu को गोपीनाथ आचार्य ने दर्शन कराने के लिए जगन्नाथ मंदिर ले गए। आर दिन गोपीनाथ प्रभु स्थाने गया, संयोत्थान दर्शन कराई ला लैया। संयोत्थान का मतलब मंगल आरती होता है, शयन के बाद उत्थान, भोर के समय जो उठने वाला समय होता है। तो अगले दिन गोपीनाथ आचार्य chaitanya mahaprabhu को जगन्नाथ भगवान का संयोत्थान दिखाने ले गए। मुकुंद दत्त लैया आइला सार्वभौम स्थाने, सार्वभौम किछु तारे बलिला बचने। इसके बाद गोपीनाथ आचार्य मुकुंद दत्त को अपने साथ लेकर सार्वभौम भट्टाचार्य के घर गए। वहां पहुंचने पर सार्वभौम ने मुकुंद दत्त से इस प्रकार कहा, कहा कि यह देखने में तो बहुत विनम्र है सन्यासी और स्वरूप से भी बड़ा सुंदर है। गौरांग वर्ण chaitanya mahaprabhu वास्तव में बहुत सुंदर है, साक्षात कृष्ण है, वो किसी भी भेष में अत्यंत आकर्षक लगते हैं। तो भट्टाचार्य के मन में जो वात्सल्य भाव उमड़ रहा है, वे मुकुंद दत्त से इस प्रकार कह रहे हैं कि इसको देख करके मेरे मन में सहज ही अपार वात्सल्य का भाव उमड़ रहा है। कह रहे हैं कि प्रकृति विनीत, इसका जो प्रकृति है बहुत विनम्र है, सन्यासी देखते सुंदर और देखने में भी बहुत सुंदर सन्यासी लगते हैं। अमार बहु प्रीति बाड़े इहार ऊपर, इसके ऊपर मेरा स्नेह बहुत दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। अब इतना होने के बाद पहली बार सार्वभौम भट्टाचार्य इनका परिचय पूछ रहे हैं। अभी तक इतना जो व्यवहार हुआ उसका विशेष ज़्यादा परिचय नहीं पूछे। कह रहे हैं कि कौन संप्रदाय संन्यास करिया छिन ग्रहण, किबा नाम इहार सुनते है मन। इन्होंने किस संप्रदाय से संन्यास ग्रहण किया है और इनका नाम क्या है? गोपीनाथ कहे नाम श्री कृष्ण चैतन्य, गुरु इहार केशव भारती महाधन्य। गोपीनाथ आचार्य ने उत्तर दिया कि इनका नाम श्री कृष्ण चैतन्य स्वामी है और इनको संन्यास देने वाले जो हैं महाभागवत महाभाग्यवान केशव भारती हैं। सार्वभौम कहे इहार नाम सर्वोत्तम, भारती संप्रदाय हो हैन मध्यम। सार्वभौम भट्टाचार्य ने कहा कि इनका नाम तो अति उत्तम है, किंतु ये भारतीय संप्रदाय के हैं जो मध्यम श्रेणी के सन्यासी हैं।
जब इतना ही सुना तो गोपीनाथ और मुकुंद दत्त तिलमिला गए। गोपीनाथ कहे इहार नाही बाह्य अपेक्षा, अतएव बड़ संप्रदाय नाही का अपेक्षा। गोपीनाथ ने कहा कि इनको कोई बाह्य अपेक्षा की आवश्यकता नहीं है और किसी श्रेष्ठ संप्रदाय से संन्यास ग्रहण करने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि गोपीनाथ आचार्य महाप्रभु के भगवत्ता को जानते थे। तो भट्टाचार्य कहे यहाँ प्रौढ़ यौवन के मते संन्यास धर्म है बेरक्षण। भट्टाचार्य कह रहे हैं कि अभी तो ये बहुत कम उम्र के हैं और कम उम्र में संन्यास का जो कठिन धर्म है उसका पालन कैसे होगा, उसकी रक्षा कैसे होगी, तो किस तरह से इनके संन्यास धर्म का रक्षण या पालन होगा। तो भट्टाचार्य के मन में इस तरह से विचार चल रहा है। तो भट्टाचार्य कह रहे हैं कि निरंतर यहाँ के वेदांत सुनाइब, वैराग्य अद्वैत मार्ग प्रवेश कराइब। मैं क्या करता हूँ, इनको कुछ दिन तक निरंतर इनको वेदांत दर्शन सुनाऊंगा और जिससे वे अपने वैराग्य में स्थिर रहें और इस तरह अद्वैत मार्ग में प्रवेश कर सकें। तो भट्टाचार्य के मन में इस तरह से विचार आया। कहेन यदि पुनरपि योग्य पट दिया, संस्कारे करिए उत्तम संप्रदायानिया। तब इसके बाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने कहा कि यदि श्री chaitanya mahaprabhu चाहे तो मैं उन्हें गेरुआ वस्त्र प्रदान करके उनका पुनः संस्कार कराकर उच्च कोटि के संप्रदाय में ले आऊंगा। तो इतना सुनते ही गोपीनाथ और मुकुंद के ऊपर मानो वज्रपात हो गया और उनके मन में बहुत दुख हुआ। सुनी गोपीनाथ मुकुंद दुहे दुखी हैला, गोपीनाथ आचार्य किछु कहिते लागिला। गोपीनाथ आचार्य तथा मुकुंद यह सुनकर बहुत दुखी हुए। अतः गोपीनाथ आचार्य ने सार्वभौम भट्टाचार्य को इस प्रकार संबोधित किया। क्या कहा? भट्टाचार्य तुम्ही इहार न जान महिमा, भगवत्ता लक्षणेर इहा ते सीमा। कह रहे हैं कि हे भट्टाचार्य, आप श्री chaitanya mahaprabhu की महिमा को नहीं जानते। इनमें भगवत्ता के समस्त लक्षण अपनी चरम सीमा को प्राप्त हैं। ताहाते विख्यात इहो परम ईश्वर, अज्ञ स्थाने किछु नहीं विगेर गोचर। गोपीनाथ आचार्य ने कहा कि श्री chaitanya mahaprabhu पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के रूप में विख्यात हैं। इस विषय में अनजान व्यक्ति तत्ववेत्ताओं के निर्णय को अत्यंत कठिन से समझ पाता है। अर्थात इनडायरेक्ट में गोपीनाथ आचार्य कह रहे हैं सार्वभौम भट्टाचार्य, क्योंकि आप वास्तव में अनजान हैं, आप अज्ञान व्यक्ति हैं, अज्ञानी हैं, आपको भगवत तत्व के बारे में कोई विशेष ज्ञान नहीं है। जो ईश्वर पहले से ही अपने भगवत तत्व को प्राप्त है और सारे लक्षण उसके अंदर उपलब्ध हैं, उन्हें आप कह रहे हैं कि पुनः संन्यास देंगे, वेदांत दर्शन पढ़ाएंगे, फिर से उच्च संप्रदाय में इनको प्रवेश दिलाएंगे, यह आपकी अज्ञानता का प्रमाण है। तो जब गोपीनाथ आचार्य ने इस तरह से कहा तो सार्वभौम भट्टाचार्य के जो शिष्य थे उन्होंने कहा, शिष्यगण कहे ईश्वर कह कौन प्रमाणे, आचार्य कहे विज्ञ मत ईश्वर लक्षणे। तो सार्वभौम भट्टाचार्य के शिष्यों ने इसका काउंटर करते हुए कहा, प्रतिकार करते हुए पूछा, आप किस साक्ष्य के आधार पर यह निर्णय कर रहे हैं कि श्री chaitanya mahaprabhu परमेश्वर हैं? गोपीनाथ आचार्य ने उत्तर दिया, इसका प्रमाण पुरुष पुरुषोत्तम भगवान को जानने वाले प्रामाणिक आचार्यों के कथन है। आचार्य कहे विज्ञ मत ईश्वर लक्षणे।
शिष्य कहे ईश्वर तत्व साधी अनुमाने, आचार्य कहे अनुमाने नहीं ईश्वर जाने। भट्टाचार्य के शिष्यों में और गोपीनाथ आचार्य के बीच इस तरह तर्क वितर्क चल रहा है। तो भट्टाचार्य के शिष्य ने कहा कि हम तार्किक अनुमान के द्वारा परम सत्य का ज्ञान प्राप्त करते हैं। तो गोपीनाथ आचार्य ने उत्तर दिया, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के विषय में वास्तविक ज्ञान इस प्रकार के अनुमान तथा तर्क से प्राप्त नहीं किया जा सकता है। इस श्लोक पर श्रील प्रभुपाद जी ने बहुत लंबा तात्पर्य दिया है और चूंकि समय का अभाव है और हम इस प्रसंग को समय सीमा के अंदर ही पूरा करना चाहते हैं, लेकिन मेरा प्रयास है अंत में है कि सार्वभौम भट्टाचार्य और chaitanya mahaprabhu के बीच जो वार्ता है अंत में स्थापित हो जाएगा। chaitanya mahaprabhu भी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं और उनकी भगवत्ता को शास्त्रों के विभिन्न शास्त्रों के प्रमाणों के आधार पर हमें जानने का अवसर मिलता है किस तरह से chaitanya mahaprabhu ने अपने परिकरों के साथ मिलन और व्यवहार में इस ईश्वर तत्व को प्रकट किया है। अनुमान प्रमाण न है ईश्वर तत्व ज्ञाने, कृपा बिना ईश्वर केह नहीं जाने। गोपीनाथ आचार्य ने आगे कहा, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को केवल उनकी कृपा द्वारा ही जाने जा सकते हैं, अनुमान द्वारा नहीं। और यह बिल्कुल सत्य है। कई शास्त्रों में प्रमाण मिलता है ईश्वर को बिना ईश्वर की कृपा से बिल्कुल नहीं जाना जा सकता है। अर्थात गोपीनाथ आचार्य यह कह रहे हैं कि ईश्वर को विद्वत्ता के द्वारा तो बिल्कुल भी नहीं जाना जा सकता। कोई अपने पांडित्य के आधार पर भगवान को तो बिल्कुल समझ ही नहीं सकता है। अर्थात प्रकारांतर से इनडायरेक्ट में गोपीनाथ आचार्य सार्वभौम भट्टाचार्य के विद्वत्ता को ही चुनौती दे डाली। और फिर आगे कह रहे हैं कि ईश्वरेर कृपालेश हयत जहारे, सहित ईश्वर तत्व जानी बारे पारे। आचार्य ने आगे कहा, यदि किसी को भक्ति द्वारा भगवान की लेश मात्र भी कृपा प्राप्त होती है तो वह पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को तत्व से समझ सकता है। इसका प्रमाण क्या है? जो भी बात कह रहे हैं गोपीनाथ आचार्य, तो इसका प्रमाण क्या है कि यदि किसी जीव को भगवान की लेश मात्र भी कृपा प्राप्त है तो वह भगवत तत्व को समझ सकता है, अन्यथा किसी भी उपाय से वह भगवत्ता को बिल्कुल नहीं समझ सकता है, जैसा कि सार्वभौम भट्टाचार्य के व्यवहार में देखा जा रहा है। तो अपनी बात को पुष्ट करने के लिए गोपीनाथ आचार्य श्रीमद् भागवतम के दसम स्कंद के चौदहवें अध्याय से एक श्लोक कोट कर रहे हैं, जिसमें ब्रह्मा जी भगवान की स्तुति कर रहे हैं और भगवान कृष्ण की स्तुति में ब्रह्मा जी का यह श्लोक आचार्य गोपीनाथ के स्टेटमेंट को सपोर्ट करता है। कह रहे हैं कि अथापिते देव पदाम्बुज द्वय प्रसाद लेशानुगृहीत एव ही जानाति तत्त्वं भगवन महिम्नो न चान्य एको अपि चिरं विचिन्वन। हे प्रभु, यदि आपके चरण कमलों की रंच मात्र भी कृपा किसी पर हो जाए तो वह आपकी महानता को समझ सकता है। यह श्लोक ब्रह्मा जी बोल रहे हैं श्रीमद् भागवतम में। किंतु जो लोग पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को समझने के लिए तर्क वितर्क करते हैं, वे अनेक वर्षों तक वेदों का अध्ययन करते रहने पर भी आपको जानने में अक्षम रहते हैं। फिर आगे कहते हैं, गोपीनाथ आचार्य सार्वभौम भट्टाचार्य को संबोधित करके कह रहे हैं कि यद्यपि जगत गुरु तुम्ही शास्त्र ज्ञानवान, पृथ्वी ते नाहिक पंडित तुम्हार समान, ईश्वरेर कृपा लेस नाहिक तोमाते, अतएव ईश्वर तत्व ना पारे जानिते। बिल्कुल ओपन में अब डिस्कशन हो रहा है। गोपीनाथ आचार्य सार्वभौम भट्टाचार्य को संबोधित कर कहते हैं कि आप महान पंडित हैं, जगत गुरु हैं, अनेकों शिष्यों के गुरु हैं, निस्संदेह है आपके समान इस पृथ्वी पर कोई अन्य विद्वान नहीं है, फिर भी आप भगवान की रंच मात्र कृपा से भी वंचित हैं। ये बहुत बड़ी बात बोल रहे हैं गोपीनाथ आचार्य। अतएव आप उन्हें अपने घर में पाकर भी नहीं समझ पा रहे हैं। तुम्हार नाहिक दोष शास्त्रे एई कहे, पांडित्यादे ईश्वर तत्व ज्ञान कभू नहीं। यह आपका दोष नहीं है, यह तो शास्त्रों का निर्णय है। आप केवल पांडित्य से पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को नहीं समझ सकते हैं। और इस तरह से श्रील प्रभुपाद जी ने तात्पर्य में भी एक श्लोक कोट किया है कठोपनिषद से, नायमात्मा प्रवचनेन लभ्यो न मेधया न बहुना श्रुतेन यमैवेश वृणुते तेन लभ्य तस्य एष आत्मा विवृणुते तनुम स्वाम। जब इतना सुना सार्वभौम भट्टाचार्य ने, तब गोपीनाथ आचार्य को कहा कि थोड़ा सावधानी से बात कीजिए, संभल करके बोलिए कि आप क्या कह रहे हैं। सार्वभौम कहे आचार्य कह सावधाने, तोमाते ईश्वर कृपा इथे की प्रमाणे। सार्वभौम भट्टाचार्य ने कहा कि हे गोपीनाथ आचार्य, कृपया आप सावधानी से बोलिए, थोड़ा संभल के बोलिए, आपके पास इसका क्या प्रमाण है कि आपको भगवत कृपा प्राप्त हो चुकी है? तो आचार्य कह रहे हैं, गोपीनाथ आचार्य कह रहे हैं, आचार्य कहे वस्तु विषय है वस्तु ज्ञान, वस्तु तत्व ज्ञान है कृपा ते प्रमाण। गोपीनाथ आचार्य ने उत्तर दिया कि सर्वाधिक कल्याणकारी परम सत्य का ज्ञान ही परमेश्वर की कृपा का प्रमाण है। अब इसमें एक बात यह समझने की है कि भगवान के परम तत्व होने का जो प्रमाण है, या परमा, परम सत्य का ज्ञान ही परमेश्वर की कृपा का प्रमाण है, यह गोपीनाथ आचार्य कह रहे हैं। जैसे कह रहे हैं कि वस्तु विषय है वस्तु ज्ञान, जैसे कोई मिर्ची है तो मिर्ची को खाकर के ही पता चलेगा वह तीखी है, या चीनी को खाकर ही पता चलेगा वह मिठास है, नमक को खाने के बाद ही पता चलेगा वह नमकीन है। तो वस्तु विषय है वस्तु ज्ञान। उसी प्रकार के, उसी प्रकार से परमेश्वर का ज्ञान ही परमेश्वर की कृपा का सबसे बड़ा प्रमाण है। यह गोपीनाथ आचार्य अपने तर्क के पक्ष में यह बात बोल रहे हैं। और मुझे पता है कि यह chaitanya mahaprabhu साक्षात परमेश्वर हैं, इतना ज्ञान ही हम इस बात का प्रमाण है कि इनकी कृपा मेरे ऊपर है। इहार शरीरे सब ईश्वर लक्षण, महाप्रेमावेश तुम पाइछा दर्शन। इसके आगे कह रहे हैं कि गोपीनाथ कह रहे हैं कि जब श्री चैतन्य महाप्रभु भावाविष्ट थे तो उनके शरीर में आपने पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के लक्षण देखे हैं, आपने अपनी आंखों से देखा है अभी थोड़ी देर पहले, इसके बावजूद भी आपको भ्रम हो रहा है। तब उत ईश्वर ज्ञान ना है तुम्हार, ईश्वरेर माया यही बलि व्यवहार। श्री चैतन्य महाप्रभु के शरीर में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के लक्षणों को प्रत्यक्ष देखने के बाद भी आप उन्हें नहीं समझ सके, इसे ही सामान्यतया भ्रम कहा जाता है। तो गोपीनाथ आचार्य सार्वभौम भट्टाचार्य की स्थिति को माया की कैटेगरी में रख रहे हैं, अर्थात भ्रम की कैटेगरी में रख रहे हैं कि आप भ्रमित हैं इसलिए आप समझ नहीं पा रहे हैं। फिर <coughs> आगे कह रहे हैं कि देखिले ना देखे तारे बहिर्मुख जन, सुनी हासी सार्वभौम बलिल वचन। बहिरंगा शक्ति से प्रभावित व्यक्ति बहिर्मुख जन अर्थात संसारी व्यक्ति कहलाता है, क्योंकि देखने के बाद भी वह वास्तविक वस्तु को नहीं समझ पाता। तो गोपीनाथ आचार्य के वचन सुनकर सार्वभौम भट्टाचार्य मुस्कुराए और इस प्रकार कहने लगे। अब सार्वभौम भट्टाचार्य बोलना प्रारंभ कर रहे हैं, कह रहे हैं कि इष्ट गोष्ठी विचार करी ना करी हरोस, शास्त्र दृष्टि कही किछु ना लई है दोष। भट्टाचार्य ने कहा कि हम तो मित्रों के बीच चर्चा कर रहे हैं और शास्त्रों में वर्णित बातों पर विचार कर रहे हैं, आप क्रुद्ध न होइए, मैं तो केवल शास्त्रों के आधार पर ही बोल रहा हूँ, आप इसे अपराध न माने। थोड़ा विनम्रता दिखाते हुए भट्टाचार्य कह रहे हैं और फिर आगे कह रहे हैं कि महाभागवत है चैतन्य गोसाई, एई कली काले विष्णु अवतार नहीं। इसके बाद गोपीनाथ आचार्य कह रहे हैं कि चैतन्य महाप्रभु अवश्य ही एवं असाधारण भक्त हैं, किंतु हम उन्हें नहीं, भट्टाचार्य कंटिन्यू कर रहे हैं, कह रहे हैं कि श्री चैतन्य महाप्रभु वास्तव में नो डाउट महान और असाधारण भक्त हैं, किंतु हम उन्हें भगवान विष्णु के अवतार के रूप में स्वीकार नहीं कर सकते, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार इस कलयुग में कोई अवतार होने वाला नहीं है। अतएव त्रियुग करी कही विष्णु नाम, कलियुगे अवतार नहीं शास्त्र ज्ञान। तो भगवान विष्णु का एक नाम त्रियुग है, क्योंकि कलयुग में उनका अवतार नहीं होता, यह प्रामाणिक शास्त्रों का निर्णय है। तो यह श्लोक गोपीनाथ आचार्य सार्वभौम भट्टाचार्य के उत्तर में कह रहे हैं कि भगवान विष्णु का एक नाम त्रियुग है, क्योंकि चार युग होते हैं लेकिन भगवान का नाम त्रियुग यहाँ बताया गया है, क्योंकि कलयुग में उनका अवतार नहीं होता, यह शास्त्रों का प्रामाणिक निर्णय है। तो अपने इस कथन के पक्ष में गोपीनाथ आचार्य श्रीमद् भागवतम के सातवें स्कंद के नौवें अध्याय से एक श्लोक कोट कर रहे हैं, जिसमें प्रहलाद महाराज नृसिंह देव की स्तुति में कह रहे हैं कि इत्थम नृत्य ऋषिदेव झसावतारै लोकान विभावसि हंसि जगत प्रतीपान धर्मम महापुरुष पास युगानुवृत्तम छन्नः कलो यद भवस्त्रिगो अथ सत्वम। करें कि हे प्रभु, आप मनुष्यों, पशुओं, देवताओं, ऋषियों, जलचरों इत्यादि के परिवारों में विविध अवतारों में विश्व के सारे शत्रुओं का वध करते हैं।
इस तरह आप दिव्य ज्ञान से लोगों को प्रकाशित करते हैं। हे महापुरुष, कलयुग में आप कभी-कभी प्रच्छन्न अवतार के रूप में प्रकट होते हैं, इसीलिए आप त्रियुग कहलाते हैं। छन्न कलौ, तो chaitanya mahaprabhu का जो अवतार है यह छन्न है, प्रच्छन्न अवतार है, छिपा हुआ अवतार है। और इसकी पुष्टि में आगे अभी गोपीनाथ आचार्य और कई शास्त्रों से प्रमाण देंगे, जिससे प्रमाणित हो जाएगा कि कलयुग में भगवान का अवतार श्री chaitanya mahaprabhu के रूप में ही है। और एक श्लोक जैसा कि प्रहलाद महाराज के स्तुति में नरसिंह देव के प्रति कह रहे हैं कि आप विविध जीव, मनुष्यों, देवताओं, पशुओं, ऋषियों के बीच में विविध अवतारों में विश्व के सारे शत्रुओं का वध करते हैं और अपने दिव्य ज्ञान से सारे लोगों को प्रकाशित करते हैं। लेकिन कलयुग में लिखा है छन्न कलौ यद भव स्त्रीगो अथ सत्वम, आप वही हैं जो कभी-कभी प्रच्छन्न अवतार के रूप में कलयुग में प्रकट होते हैं। सुनिया आचार्य कहे दुखी हैया मने, शास्त्रज्ञ करिया तुम ही कर अभिमाने। यह सुनकर गोपीनाथ आचार्य अत्यंत दुखी हुए। उन्होंने भट्टाचार्य से कहा, आप स्वयं को समस्त वैदिक शास्त्रों का ज्ञाता मानते हैं। तो सुनकर गोपीनाथ आचार्य इसलिए दुखी हुए कि आप एक तरफ तो अपने आप को शास्त्रों का ज्ञाता कहते हैं, लेकिन वास्तव में शास्त्रों में जो व्यक्त है भगवान के अवतारों के विषय में, आप उसके विषय में अनभिज्ञ हैं। यही गोपीनाथ आचार्य के दुख का कारण है। इसलिए यहाँ पर कृष्णदास कविराज गोस्वामी कह रहे हैं कि सुनिया आचार्य कहे दुखी हैया मने, शास्त्रज्ञ करिया तुम ही करो अभिमाने। आप स्वयं को वैदिक शास्त्रों का ज्ञाता होने का अभिमान भी है। भागवत भारत दुई शास्त्रेर प्रधान, सेई दुई ग्रंथवा के नाही अवधान। श्रीमद् भागवत तथा महाभारत दो सर्वाधिक महत्वपूर्ण वैदिक शास्त्र हैं, किंतु आपने इनके कथनों पर कोई ध्यान नहीं दिया। अब श्रीमद् भागवतम और महाभारत में chaitanya mahaprabhu के अवतार का स्पष्टीकरण होगा आगे। से दुई कहे कलिते साक्षात अवतार, तुम्ही कह कलिते नाही विष्णुर प्रचार। श्रीमद् भागवत तथा महाभारत में कहा गया है कि स्वयं भगवान अवतरित होते हैं, किंतु आप कह रहे हैं कि इस युग में भगवान विष्णु का प्राकट्य अवतार ही नहीं होता। कलयुगे लीला अवतार ना करे भगवान, अतएव त्रियुग करी कही तार नाम। यह बात सत्य है कि इस कलयुग में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का कोई लीला अवतार नहीं होता, इसीलिए वे त्रियुग कहलाते हैं और यह उनके पवित्र नामों में से एक अवतार भी है। प्रतियुगे करेन कृष्ण युग अवतार, तर्कनिष्ठ हृदय तुम्हार नाही का विचार। गोपीनाथ आचार्य ने आगे कहा कि निश्चित रूप से प्रत्येक युग में एक अवतार होता है जो युगावतार कहलाता है, किंतु आपका हृदय तर्क के कारण इतना कठोर हो चुका है कि आप इन तथ्यों पर विचार नहीं कर सकते हैं। तो तर्कवादी व्यक्ति शास्त्रों में कितना भी निपुण हो और कितना भी शास्त्रों का ज्ञान रखता हो, लेकिन जहाँ तक भगवान के अवतारों की या भगवान के कृपा का प्रश्न आता है तो उसे तर्क से ऊपर उठ करके प्रामाणिक शास्त्रों को विनम्रतापूर्वक ग्रहण करना होता है, तब जाकर उसे भगवान के प्राकट्य और भगवान की महत्ता का अनुभव हो पाता है। यही बात यहाँ पर गोपीनाथ आचार्य सार्वभौम भट्टाचार्य के साथ स्थापित करना चाहते हैं। आगे कह रहे हैं chaitanya mahaprabhu के ईश्वर होने के प्रमाण में कुछ और तर्क शास्त्रों से प्रस्तुत कर रहे हैं। कह रहे हैं कि आसन वर्णास्त्रयो हृष्य गृहतो अनुयुगम तनु शुक्लो रक्तस्तथापि त इदानीम कृष्णताम गतः। भूतकाल में युग के अनुसार आपके पुत्र के तीन विविध विभिन्न रंगों वाले शरीर थे। ये रंग थे श्वेत, लाल तथा पीला। इस द्वापर युग में इन्होंने कृष्ण श्याम शरीर धारण किया है। जब गर्गाचार्य भगवान कृष्ण और बलराम का नामकरण संस्कार कर रहे थे नंद महाराज की गौशाला में, तब वहां पर श्रीमद् भागवतम में यह श्लोक प्रकट किया है गर्ग मुनि ने। गर्गाचार्य कह रहे हैं कि आसन वर्णस्त्रयो ही अस्य, ये तीनों भूतकाल में युग के अनुसार तीन विभिन्न रंगों वाले शरीर ग्रहण कर चुके हैं। गृणतो अनु युगम तनु, क्या क्या शरीर धारण कर चुके हैं? शुक्लो श्वेत रंग, रक्त पीला रंग तथा रक्त लाल रंग तथा पीत पीला, और इदानीम कृष्णताम गतः, और इस द्वापर युग में इन्होंने कृष्ण श्याम शरीर धारण किया है। इसके बाद कह रहे हैं कि इति द्वापर उर्वी स स्तुवन्ति जगदीश्वरम नाना तंत्र विधानेन कलावपि तथा शृणु। कहते हुए श्रीमद् भागवतम के ग्यारहवें स्कंध के पांचवें स्कंध में यह उदाहरण दिया गया है। कलयुग में तथा द्वापर युग में भी लोग विभिन्न मंत्रों से पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की स्तुति करते हैं और पूरक वैदिक ग्रंथों के नियमों का पालन करते हैं। अब आप कृपया मुझसे इसके विषय में सुने। सुन तो पहले से रहे थे, सो थोड़ी रहे थे, लेकिन जब कोई गंभीर बात होती है तो शृणु शब्द प्रयोग किया जाता है। जैसे भगवत गीता में भगवान ने अर्जुन से कई जगह कहा है शृणु मम वचः शृणु माम शृणु। तो जब शृणु शब्द का प्रयोग किया जाए तो इसका अर्थ होता है कि व्यक्ति सामने सुनने वाले का ध्यान ज़्यादा आकर्षित करके उस बात पर विशेष जोर देना होता है। और अब गोपीनाथ आचार्य अपने फुल फॉर्म में है, भगवान के भगवत्ता को स्थापित करने के लिए कई सारे शास्त्रों से प्रमाण दे रहे हैं। इसी क्रम में आगे कह रहे हैं कि जब निमि महाराज के यज्ञशाला में नौ योगेंद्र विचरण करते हुए उनके यज्ञशाला में पहुंचे तो वहां पर नौ योगेंद्रों से एक एक प्रश्न पूछा निमि महाराज ने। कवि, हबीर, अंतरिक्ष, प्रबुद्ध, पिपलायन, द्रुमिल, आविर्होत्र, चमस तथा करभाजन। तो करभाजन ऋषि से जब निमि महाराज ने पूछा कि आप युग धर्मों के बारे में बताइए, तो युग धर्मों का वर्णन करते हुए, युगावतारों का वर्णन करते हुए निमि महाराज ने निमि महाराज के यज्ञ में करभाजन ऋषि ने chaitanya mahaprabhu के प्रकट होने की सूचना या संकेत बहुत पहले दे दिया था, त्रेता युग में ही दे दिया था। और निमि महाराज कह रहे हैं कि कृष्ण वर्णम तुषा कृष्णम सांगो पांगास्त्र पार्षदम यज्ञ संकीर्तन प्राय रेजंत ही सुमेधसः। कृष्ण वर्णम, कृष्ण वर्ण का व्यक्ति तुषा कांति से अकृष्णम होगा, काला नहीं होगा, अर्थात गौर वर्ण का होगा। कृष्ण वर्णम तुषा अकृष्णम, और उसके जो पार्षद हैं और उसके अस्त्र शस्त्र कैसे हो गए? सांगो पांगास्त्र पार्षदम, अपने पार्षदों से घिरा हुआ होगा कलयुग का अवतार। और उस कलयुग के अवतार की पूजा कैसे की जाएगी? यज्ञ संकीर्तन प्रायर, संकीर्तन रूपी यज्ञ से उसकी पूजा की जाएगी। यजंत ही सुमेधसः। और जो बुद्धिमान लोग हैं, इस कलयुग में बुद्धिमान लोग हरे कृष्ण महामंत्र का सामूहिक कीर्तन करते हैं और उन पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की पूजा करते हैं, जो इस युग में सदैव कृष्ण की महिमा का वर्णन करने के लिए प्रकट होते हैं। ये अवतार पीत वर्ण के होते हैं और सदैव अपने पूर्ण विस्तारों जैसे नित्यानंद प्रभु और अपने स्वांशों जैसे गदाधर के अतिरिक्त भक्तों तथा पार्षदों जैसे स्वरूप दामोदर को साथ में रखते हैं। तो यह श्लोक श्रीमद् भागवतम ग्यारहवें स्कंद के पांचवें स्कंद का पांचवें अध्याय का बत्तीसवां श्लोक है, जिसकी व्याख्या श्रील जीव गोस्वामी अपनी कृति क्रम संदर्भ में करते हैं और जिसको श्रील भक्ति विनोद ठाकुर ने आदि लीला तृतीय अध्याय बावनवें श्लोक में व्याख्या करते हुए किया है। तो इस तरह से chaitanya mahaprabhu के अवतारों का रहस्य गोपीनाथ आचार्य सार्वभौम भट्टाचार्य के साथ सामने कर रहे हैं और भगवान के प्राकट्य की प्रामाणिकता विविध शास्त्रों से और अत्यंत सुंदर प्रमाणों के साथ प्रस्तुत कर रहे हैं। तो chaitanya mahaprabhu साक्षात भगवान कृष्ण है और उनका भी उद्देश्य वही है, परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। जैसा कि भगवान प्रत्येक युग में साधु पुरुषों की रक्षा करने के लिए और दुष्ट जनों का विनाश करने के लिए भगवान अवतार लेते हैं और धर्म की स्थापना करते हैं। लेकिन chaitanya mahaprabhu के अवतार का एक विशेष विलक्षणता क्या है कि chaitanya mahaprabhu दुष्ट जनों की प्रवृत्तियों का नाश हरिनाम संकीर्तन के द्वारा करके सद्धर्म की स्थापना करने का काम chaitanya mahaprabhu ने इस अवतार में किया है। और chaitanya mahaprabhu ने सबसे बड़ा अस्त्र क्या किया है, कलयुग में लोगों के हृदय में जो आसुरी प्रवृत्तियां हैं, जो आसुरी लक्षण है, उनको समाप्त करने के लिए सबसे बड़ा अस्त्र दिया है हरिनाम संकीर्तन। और इस हरिनाम संकीर्तन का आश्रय लेकर के जीव शुद्ध हो जाएगा और भगवान के चरण कमलों को प्राप्त करने का योग्य पात्र बन जाएगा। यह chaitanya mahaprabhu की विशेष कृपा है कि बिना किसी का वध किए ही उसके आसुरी मतों का, आसुरी विचारों का समापन किया है। यह हरिनाम की अद्भुत महिमा है। तो chaitanya mahaprabhu का प्राकट्य Gaur Purnima के रूप में मनाया जाता है। इसके आगे chaitanya mahaprabhu के परिकरों के साथ, उनके भक्तों के साथ बहुत सारी लीलाएं हैं, जिसमें बहुत सारे सिद्धांत और व्यवहारिक शिक्षाएं भक्ति के विषय में भी आगे आएंगी, परंतु हम उन गहराई के विषय में न जाकर के ऊपर ऊपर से दिग्दर्शन करके chaitanya mahaprabhu के ईश्वर होने की प्रामाणिकता के विषय में जो उनके ही नित्य भक्तों ने प्रकट किया है, उसमें हम बिल्कुल आश्वस्त हो सकते हैं। और कलयुग में इसके अलावा कोई दूसरा उपाय नहीं है। हरे नाम हरे नाम हरे नामैव केवलम कलौ नास्तेव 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 गतिरन्यथा न अस्ति एव, न ही बिल्कुल ही नहीं है, बिल्कुल ही नहीं है, बिल्कुल ही नहीं है हरिनाम के अलावा। तो chaitanya mahaprabhu अपने विशेष कृपा के द्वारा इस कलयुग के अधम और पतित जीवों को जो माया से ग्रस्त हैं उनको बिल्कुल सरल और बिल्कुल दिव्य अस्त्र दे दिया है कि हरिनाम का जप करो, हरिनाम का आश्रय लो। और भगवत कृपा जो अन्य युगों में कृते ध्यायतो विष्णुम त्रेतायाम यजतो मखई द्वापरे परिचर्यायाम कलौ तद हर कीर्तन, अन्य युगों में ध्यान से भगवान के पूजा विधि से बड़े बड़े यज्ञ करने से जो आत्म साक्षात्कार होता था, कलयुग में वह आत्म साक्षात्कार या जीव के वास्तविक स्वरूप में आने का जो साधन है वह हरिनाम है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसमें हमारी पूरी निष्ठा होनी चाहिए, पूरी श्रद्धा होनी चाहिए। यह स्वयं साक्षात भगवान कृष्ण का chaitanya mahaprabhu के रूप में जीवों के प्रति असली वरदान है इस कलयुग के जीवों के प्रति। परंतु दुर्भाग्य है, chaitanya mahaprabhu कहते हैं कि नानुराग है, दुर्भाग्य है जीव का कि उसको इस हरिनाम में भी अनुराग नहीं है। तो अब हम इस प्रसंग को यहीं पर समाप्त करते हैं। और chaitanya mahaprabhu की जो अन्य लीलाएं हैं Jagannath Puri में, वह दक्षिण भारत की यात्रा से वापस आने के बाद अभी भी बहुत सारे हैं, उसे हम किसी दूसरे एपिसोड में कभी पूरा करने का प्रयास करेंगे। हरे कृष्णा। श्री chaitanya mahaprabhu की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा।